हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस चाइनल इंगली स्विधालोस कर स्रिष्टी क्लास में जैसा कि मैंने पहले पेपर रीडिंग का कंसेप्ट या अंडरस्टैंडिंग का कंसेप्ट बिल्ड अप कर रहे है अड्जेक्टिव हो गया आज एड़ब करेंगे पहल आप इसको पढ़ लेजी अच्छे से चलो देखते हैं इसको पढ़ते हैं पहले बिहार चीफ मिनिस्टर नितीज कुमार बिहार चीफ मिनिस्टर नितीज कुमार ठीक है तो इसमें तो यह पूरा क्या है नावनी समझो ठीक अड्जेक्टिव करने का नहीं कि यह अड्जेक्टिव नाम में क्या अड्जेक्टिव करोगा अन फ्राइडे ऐसा फ्राइडे है जो बीच चुका है तो कौन ऐसा फॉ आप नाउन की नाउन कियों किया है रिवोब ड लोगो रिलीज किया है लोगो रिलीज किये थे अबतना मेट्रो रेल कॉपरेशन PMRC PMRC का लोगो Release किये थे चुकि B2 है AND AND LAUNCH अब बताओ AND किसको जोर रहा है ध्यान से देखिए बहुत important concept है बताइए AND किसको जोर रहा है यहाँ पे है LAUNCH मतलब B2 तरह तो क्या PMRC है नहीं यह तो noun है जब भी आएगा तो B2 तो B2 कहा है यहाँ पे है तो AND किसको जोर रहा है Release को और LAUNCH को Release का subject कोन है नितिष कुमार तो LAUNCH का subject कोन होगा तो नितिष कुमार ठीक है अब यह LAUNCH ट्रांजिटीब की इंट्रांजिटीब ट्रांजिटीब तो क्या लेगा अबजेक्क लेगता है नाँनिया पुर नाँन यहाँ पे द आया क्या हो जाएगा नाँन द शकेंड टर्नल बोरिंग मसीन TMR LAUNCH किया कहाँ पे नियर मोईनूलहक स्टेडियम मोईनूलहक स्टेडियम के नदिक इन पतना कहाँ पे पतना में फौर फॉर के बाद देखो तो भी फोर है, नहीं है, पर नाउन है, नहीं है, तो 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 नहीं है के अंडर्ग्राउंड सेक्षन का ठीक है देखो यहां पे और फिर पोर्जेक्ट के अंडर्ग्राउंड सेक्षन का फॉर्ड न कंस्ट्रक्शन के लिए इन पतना में नियर का हम वहनुलहक एस्टेडियम ज्यादा पिर पोचीशन देना तो लास्ट वाले से आप क्या हिंदी मीनिंग करना सुरू करेंगे यहां से पोर्जेक्ट के अंडर ग्राउंड सेक्षन के कंस्ट्रक्शन के लिए पतना में नियर मोईनुलह के स्टेडियम तो अब क्या लगया दो आया तो नाउन का पोजिशन कंफर्म कहा पे है तो चैनल नाउन है यह मेरा अड्जेक्टिव है इसका मतलब है कभी पुल्रल नहीं होगा इज्ट अब चूकर क्या होगया और गहां सेमलार तो भर्ब क्या लगे ज़िए अब यह बताना यह यह बहु क्या है इज के बाद भी फोर आएगा बिल्कूल आएगा ठीक है आच्जू की कौन से फैमली का है तो फे जब वर्ब का है तो इसके बाद यह अंचा फार मोगा तो बोलेंगे भी थी अगर फोर होता तो इंज लगा होता आग아 एसा तो कुछ है नहीं तो क्या हो गया यह मेरा B3 अब B fed plus B3 B fed plus B3 क्या होता है तो बोलेंगे passive wealth इसमें क्या होगा जो subject होगा वो receiver होगा doer नहीं होगा मतलब कोई काम करने वाला नहीं होगा उत पर काम होगा तो underground tunnel is being built मतलब underground tunnel बनाये जा रहे हैं from moynoolhuk Stadium कहां से? moynoolhuk Stadium से तू कहां पे, मालाही पकडी, कहां तक, मालाही पकडी ठक, हुच, अब हुच क्या काम कर रहा है, बोलेंगे, relative pronoun, ठीक है, हुच इज, जो की है, the part of second corridor, जो की है, हिस्चा, किसका second corridor का, of मतलब का के, तो second corridor का हिस्चा है, दिप्टी चीफ मिनिस्टर, तेजशी परसाद यादव, डिरेक्टर, दिल्ली मेट्रो रेल कोपरेशन, दिल्जीत सिंग, and other senior officer bear also present, मतलब वो भी उपस्ती से, अब बताना ये bear क्या है, तो भर्व, और ये present क्या है, तो बोलेंगे adjective, अच्छा, ये बात बना, बीभर्व के बाद adjective आता है, तो आता है, बीभर्व के बाद subject compliment आता है, जिसमें क्या होता है, नाउन पर नाउन और adjective, अब यहाँ बीभर्व है, ठीक है, यहाँ पर adjective आया, तो बताओ ये क्या है, तो बताया थे ना, ये मेरा क्या हो जाएगा adverb, नियुक्य आद्जेक्टिब से पहले क्या आता है adverb, देखो, अगर noun रहता ना, क्या रहता noun, तो इधर बहुत सार आद्जेक्टिब आप क्या कर सकते हैं, लेकिन जब आद्जेक्टिब केले रहे, तो केवल और केवल जो position होगा, वो किसका होगा, adverb का होगा, also present, be present on the occasion, on के बाद before, नहीं, pronoun नहीं, तो क्या हो गया, now, dmrc, hash been appointed, अब देखो, hash के बाद b3 है, b verb के बाद b3 है, अब बताना, active की passive, तो बोलेंगे, passive क्यों, b verb plus b3, क्या हो जाएगा, passive, तो dmc, a point किये जा चुके है, dmc ने point किया नहीं है, dmrc, a point किये जा चुके है, अज कंसल्टेंट, अब जब अज के बाद, अज जब फिर position का काम करे, तो उसका मतलब होगा, k रूप में, अज कंसल्टेंट के रूप में, ठीक है, अगर अगर अज कंजंक्शन का काम करने लगे, subject लेने लगे, तो याद रखे, जैसे की, उसका मीनिंग क्या, जैसे की, बताएगा, to build, बनाने के लिए, infinitive, तो क्या बनाने के लिए, the, अब देखो, infinitive है, तो अपना object लेगा, लेगा, transitive nature का है, तो object लेगा, the, 32.50 km long network, अब दा आया, तो network क्या हो गया, ये मेरा क्या हो गया, adjective, अब पतना metro, किसका, पतना metro का, in the first phase, first phase, अब इन के बाद क्या है, noun, ये first हो गया, adjective, the, अब बता ना, इसमें दा क्यों लगा, तो बता चुके है, ना, कि ordinal से पहले दा लगता है, तो first, second, third, fourth, fifth, जो भी हो, second, last, जो, next, जो भी हो, उससे पहले क्या लगता है, the, at, at, अब देखो भी पोर नहीं, परनाम नहीं तो क्या, at a cost of इतना करोर, इतना करोर के कीमत लागत पर, ठीक है, तो I hope ये समझ में आ गया होगा, ठीक है, जहां भी दिक्कत हो, आप ये comment करके बताना, कि आपको अच्छे रंगते, पूरा क्लास करना, जितना भी 35, 36 वीडियो हो चुका है, पूरा कम्पलीट करना, ठीक है, आपका अंडरस्टैंडिंग इस्किल बहुत अच्छा हो जाएगा, चलिए आज बात करते हैं, अड़बर्ब की, अड़बर्ब, आदवर्ब, अब क्या होता है? तो देखो, लंबा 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 डिफिरींशन नहीं देना है, बस अड़ब के बारें बताता है, ये बर्ब को मोडिफाई करेगा, ये एड़बर् खुद को मोडिफाई करेगा, इसका मतलब ये ज्यादा इस्ट्रेस डालेगा, भर्बर एड़ेक्टिव पे और भर्व खुद पे, ठीक है, तो इसका मतलब है एड़व है, तो एड़व के बाद एड़व आसकता है, क्या, एड़व के बाद एड़व आसकता है, अगर एड़व है, तो उसके बाद क्या है, एड़ेक्टिव आसकता है, आसकता है कि नहीं आसकता है add verb है तो उसके बाद भर्व आ सकता है जिसको बोलेंगे main verb क्या होगा ये main verb ये चारो जो है बहुत important point है ठीक है हम पहले example से clear कर लेते हैं क्या है जेखो I am poor क्या लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं ये b verb है b verb के बाद आता subject compliment ये adjective है तो लिख सकते हैं अब adjective है तो ऐसे लिख सकते हैं I am very poor अब ये आपका हो गया adjective अब ये क्या हो गया add verb अब देखना adjective से पहले add verb आया की नहीं आया तो वही same concept है ये वाला valid हो गया की नहीं हो गया तो बोलेंगे ये सही है I am अब यहाँ पे यहाँ पे किसका ये अड़वर्ब ला सकते हैं तो बिलकुल ला से है I am really very poor अब देखो ये हो गया adjective adjective के पहले क्या है अड़वर्ब अड़वर्ब के पहले भी अड़वर्ब आ सकता है ठीक है अड़वर्ब के पहले भी क्या अड़वर्ब आ सकता है तो देख लिजे यहाँ भी adjective रहेगा उससे पहले क्या दे सकते हैं अड़वर्ब अड़वर्ब आ गया तो इससे पहले यहाँ भी क्या दे सकते हैं अड़वर्ब दे सकते हैं अड़वर्ब के बाद देखो Adverb आता है, तो Adverb के बाद क्या है, यहां पे Adjective लिख सकते हो, तो बोलेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं, यहां पे Adjective लिख सकते हैं, तो लिख सकते हैं, क्या यहां पे Noun लिख सकते हैं, तो बिल्कुल, Noun की भी सेस्था कौन बताता है, Adjective, तो Noun से पहले Adjective, Adjective के बाद Ad एड़ब के बाद एड़ब लिख सकते हैं जैसे देखो I am a poor boy लिख सकते हैं आठकिल आया तो बोनेंगे आया आया तो नावन कहा पे है तो यहां पे है नावन हो गया तो यह क्या हो गया आडजेक्टीजड़ जब यह adjective हो गया, तो यहाँ पे आड़वर्ब डिख सकते हैं, तो बोलें, बिल्कुल लिख सकते हैं. I am a very poor boy. अब यह हो गया noun आपका, यह हो गया आपका adjective, यह हो गया adverb, और क्या यहां पे adverb लिख सकते हैं, तो adverb को भी adverb क्वालिफाई कर सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, I am really very poor boy, तो यह वाला concept क्या हो गया होगा, clear हो गया, adjective है तो उसे पहले adverb डाल सकते हो, ठीक है, लेकिन एक concept रियाज रखिएगा, adverb के बाद noun नहीं आजाएगा, adverb के बाद noun कभी नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि noun से पहले तो adjective आता है, जब यहाँ adjective आ जाए, तब आप adverb डाल सकते हैं, बाद क्लियर, तो यह हमेशा ध्यान में रखिएगा, यह noun है, तो noun से पहले आप adverb नहीं डाल सकते हैं, उससे पहले क्या डालीगा, adjective उसके बाद फिर adverb, तो यह वाला concept clear हो गया, यह वाला concept अब चलिए, adverb में, I will always go to school, अब बताना, यह helping verb है, यह आपका main verb है, तो verb से भी बोले पहले क्या है, adverb है, तो यहाँ पर यह क्या यूज करेंगे, verb से भी पहले, adverb, यह बहुत important है, यह तीनों जो concept है, बहुत important concept है, understanding point of view से, exam point of view से, सारे point of view से, यह सारे concept क्या है, बहुत important है, चलो, अब चलिए, करते हैं, types of adverb, क्या करेंगे, types of adverb, adverb कितने तरह के होते हैं, याद रखना, जब भी आपको भेन से reply मिले, कोई घटना हुआ, कब, भेर, कहां पे, ठीक है, उसके बाद how, कैसे, why, q, अगर reply मिले, आप समझ जाईएगा, तुरा, वो क्या है, adverb है, क्या adverb subject बनेगी, तो बिल्कुल नहीं बनेगी, क्या object बनेगी, तो बिल्कुल नहीं बनेगी, ठीक है, चलो, अब adverb of time, अब time है, तो भेन से reply देगा, कोई घटना, कब हुआ, कब हुआ, तो tomorrow, आने वा बिता हुआ कल, last day, ठीक है, बिता हुआ कल, last week, बिता हुआ सबता, 8, अभी तक, देन, कब, तब, ठीक है, daily, everyday, अब जैसे example देख लो, they will come soon, वे आएंगे, कब आएंगे, जल्द आएंगे, कब आएंगे, जल्द आएंगे, तो ये मेरा क्या होगा, adverb of time, समझ गे, ठीक है, I saw him yesterday, क्या, I saw him yesterday, कब देखा, तो कल, कल जो बित गया कल है, क्योंकि yesterday मतलब क्या है, past, अब past है, तो past के लिए कौन सा भर भी उज़ करते हैं, तो हमेशा यार रखिये, कौन सा भर, भी तू, past के लिए एक ही भर भी उज़ होता है, वो क्या है, भी तू, ठीक है, I saw him yesterday, क्यो I will call you later, कब कॉल करूंगा, तुम्हें, तो later, बाद मतलब यह क्या होगे, adverb of time, I go to school daily, कब जाता हूँ, तो daily जाता हूँ, रोज जाता हूँ, they will come on Monday, कब आएंगे, तो Monday को आएंगे, तो पूरा क्या होगे, adverb, I wake up early, कब उठते हैं, सुबह में उठते हैं, I take a bath every day, कब ले तो रोज लेते हैं, तो रोज लेते हैं, ठीक है, यह इतना हो गया होगा, adverb of place, अब देखो, जहां पे भी yesterday की बात हो, last Friday की बात हो, last week की बात हो, week हो, night हो, ऐसा कुछ हो, ago हो, ठीक है, ago तो हम में सा एक्जाम में बहुत ज्यादा यूज होता है, ठीक है, अगो, यह वर्ड रहें, आपको B2 ही यूज करना है, क्योंकि यह क्या रिपरजेंट करते हैं, यह past को रिपरजेंट करते हैं, इसलिए हाँ पर क्या यूज करेंगे, B2 ही यूज करेंगे, तो बोलेंगे, had नहीं यूज कर सकते सर, तो had past of past होता है, ठीक है, had क्या होता है, past of past उसको past का reference चाहिए जैसे doctor की आने से पहले marriage मर चुका था तो एक पहले past में होता है past of past उससे भी पहले कोई होता है तब जाके हम had यूज करेंगे यासे नहीं यूज कर सकते तो जब भी बीता हुआ कल की बात करें, पास्ट की बात करें, तो आप क्या लगाईएगा, भीटू, सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है ये एगो, बार बार एक्जाम में आता है, ठीक है, परजेंट में लिख देगा और बोल देगा, एगो, चलो, अगला देखो, अगला तो उपर, कहाँ नीचे, कहाँ अंदर, कहाँ बाहर, नियरभाई, कहाँ नदी, स्कूल, अब जैसे कहते है, वहाँ जाओ, कहाँ जाओ, तो वहाँ जाओ, तो ये मेरा क्या हो गया, adverb of place, अब देखो, has imperative sentence, क्या है, imperative sentence, तो इसका subject क्या होता है, तो बोलेंगे you होता है, क्य here, आओ, कहाँ, यहाँ, तो ये भी क्या हो गया, adverb of place, ठीक है, I will study abroad, कहाँ बै परूंगा, तो abroad, क्या हो गया, adverb of place, they searched for the lost book everywhere, कहाँ कहाँ देखा, तो सभी जगह देखा, my sister is out, मेरी sister बाहर है, कहाँ है, तो out है, ये हो गया, adverb of place, ठीक है, जहाँ भी कहाँ का reply, जैसे देखो, I go to school, तो मैं जाता हूँ, कहाँ जाता हूँ, तो school, ये पूरा जो हो गया, आपका, वो क्या हो गया, adverb हो गया, क्या हो गया, adverb, school नहीं लेना है, to school, ये जगह को denote कर रहा है, तो क्या हो जाएगा, adverb of place, अब बात एक समझ लेना, बहुत important point है, कि किसी भी word को देख के आप ये नहीं कर सकते कि parts of speech में वो क्या काम कर रहा है, फिट से repeat करते हैं, किसी भी word को आप देख के ये नहीं कर सकते वो parts of speech में क्या काम कर रहा है, जब तक कि वो sentence में use ना हो, जैसे बोलते हैं, I reached home, ठीक है, I I have a home delivery service, I like my home, कहने का ये मतलब है, किसी को देख के ये नहीं कह सकते कि वो क्या है, जब तक कि वो sentence में use ना हो, parts of speech आप नहीं बता सकते, जैसे देखो, I reach में पहुंचा, कहां पहुंचा, तो घर पहुंचा, तो घर पहुंचा, तो यहां तो एडवर्ब हो गया, आपको लगा होगा कि ये नाउन है, लेकिन यहां तो नाउन का काम नहीं कर रहा है, यहां प तो बोलेंगे, हां, हों क्या काम कर रहा है, तो बोलेंगे adjective, उपर बोले, adverb है, नीचे बोल रहा है, यह क्या है, और लास्ट में बोल रहा है, यहां पर I like my home, पोसेसीव adjective है, उसके बाद क्या आता है, नाउन आता है, तो नाउन है, यहां पर अधवर्ब बन गया, यहां दोलाघ। एके लिएक्टियोन के पिया और जून की कि मैं में और तो हम में गतार कि अब्से चन्हेटर तो रही है और जैसे बताना दिछम क्या काम कर रहा है तो म Coleman district gouvern half नदइम ये बड़ीन काम कर लेगा ये अब्सेख्टिव का काम कर लेगा और यह भी नाउन का काम कर लेगा तो जब तक इस अंटेंस में यूद इना हो सब तक आपकी यूद नहीं किजेगा ठीक है? चलो Adverb of manner यह जवाब देगा How का? किसका जवाब देगा? How का? कोई काम कैसे हुआ Adverb of manner कोई काम? कैसे हुआ तो देखो Adjective में याद रखना Adjective में L-Y लगा दीजेगा वो बन जाएगा Adverb क्या बन जाएगा? Adverb अगर noun में क्या? noun में L-Y लगा दीजेगा वो बन जाएगा Adjective ठीक है? फिर से समझा अगर adjective में L-Y लगा दीए तो क्या बन जाएगा? Adverb अगर नाउन में लगा दिये तो क्या बन जागा? अद्जेक्टिव. इतना बात क्लियर ना? अद्जेक्टिव प्लस लवाई, अद्जेक्टिव प्लस लवाई, अद्जेक्टिव. अब beautiful है, adjective है, इसमें ly लगा दो, तो क्या बन जाएगा? beautifully, क्या बन जाएगा? adverb, loud है, adjective है, तो loud में ly लगा दो, तो क्या बन जाएगा? adverb, loudly, bad है, तो badly, gentle है, तो gently, neat है, तो neatly, quick है, तो quickly, slow है, slowly, तो एक noun बला भी example ले लेना, जैसे love है, plus ly, love noun होता है, क्या होता है noun, तो क्या हो जाएगा? lovely, अब lovely बताना क्या adverb होगा, तो बोलेगे बिल्कुल नहीं, क्या है, adjective है, क्यों? कि noun में ly लगाएंगे, तो adjective, अब जैसे friend है, plus ly, तो क्या हो जाएगा? friendly, ठीक, तो यह क्या हो गया? adjective, चलो आगे देखो, good है, good का होता है, well, easy का, easily, ठीक है, अब देखो, जब भी add verb of manner यूज करना है, तो देख लेना, transitive है कि intransitive, subject आएगा, verb आएगा, verb अगर intransitive निकला, तो यहीं पर लिख दीजिए, add verb of manner, ठीक है, अगर subject निकला, transitive, तो क्या ले लेगा? object ले लेगा, क्या ले लेगा? object, तो उसके बाद लिखना है, add verb of manner, बात clear? और जो भी positional object आएगे, वो last में चले जाएगे, he ate, वो खाया था, क्या खाया chocolate, तो देखो, object लिया लिया, greedily, बहुत ही, लोभी पूर्ण तरीके से क्या किया? खाया, ठीक है, अब greedily किस पे जोर दे रहा है, तो भर पे, हमेशा याद रखना है, add verb of manner, भर पे ही जोर देगा, ठीक है, they fought, उत्ले, कैसे लरे, तो bravely, किस पे जोर दे रहा है, तो bravely पे, ठीक है, the child slipped, सो गया, intransitive है, कैसे? soundly, बहुत अच्छे से निन से, क्या किया? सो गया, अब देखो, we let him down, slow, धीरे-धीरे क्या है, लेटा दिया उसको, ठीक है, तो यहाँ पे देखो, object ले लिया, object के बाद क्या आगया? adverb of manner, hold the box, अब यह imperative sentence से इसका subject कौन होता है, तो you होता है, hold the box, कैसे? carefully, कैसे करो, carefully करो, ठीक है, he does his work, अब transitive verb है, object लिया, यहाँ पे, honestly, she left the place, छोर दिया, क्या छोर दिया, प्लेस को छोर दिया, कैसे? tangrally, बहुत, गुसे में, ठीक है, you danced beautifully last night, अब चुकि last night का यूज हो रहा है कब, तो पिछली रात, पिछली रात past है, तो इसलिए भीटू यूज किया, you dance beautifully, जो beautifully है, किस पे जोर देगा, तो dance पे, you handle the case, boldly, कैसे handle किया, boldly, देखो, अगर transitive है, तो object लेगा, फिर object के बाद रखेंगे, adverb of manner, अगर intransitive है, तो उसके जोर देगा, ठीक है, तो इतना काम कर लेते हैं, आज के लिए, आज के लिए इतना ही paper reading हो गया, adverb का भी concept दे रहा हूं, ठीक, अच्छे से paper पढ़िए, अच्छे से उसको understand करिये, अब भूगाइब का भी series आज हुआ, आज से भूगाइब भी चालू हो जाएगा, हमारे दीपक सरा है, ठीक, वर्ड का बताएंगे आपको कैसे वर्ड को याद करना है, और कैसे आपको उसको memorize मतलब लंबे समय तक रखना है, ठीक है, तो दूसरी जो वीडियो होगी आज, वो दीपक सर का होगा, जिसमें वर्ड बताएंगे कि कैसे उसको याद करना है, ठीक है, तब तक मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में ही कहें बाइ